देखिए जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा देश पहले से ही इस कोरोना की महामारी से लड़ रहा है, हम सब लड़ रहे हैं, रोज हम देख रहे हैं इतिनले लोगों की जाने जा रही है, हर इंसान प्रयास कर रहा है किसी तरह के लोगों की जान बचे, उस दर्मियान के अ अपने भाई के साथ तो एक बीस पच्चीस ये दरिंदे मैं इनको कहूंगा दरिंदे नामर्द जिनमें ताखत नहीं है कि अकेला मुकाबला करें एक साथ आकर घेड़ते हैं और उनको अलफास बोलने के लिए कहते हैं कि आप ये बोलिए जब आसिफ नहीं बोलता तो उस अ इनोसेंट लोगों को मारा जाएगा कभी जैसीर्राम के नाम पर कभी गाई के नाम पर क्यूँ बेकुसुर लोगों को मार रहें ते कि काईदा कानुन किसी को अपने हाथ में लेने का अदिकार नहीं है पुलीस है कचेरी है इस तरह से 20-25 लोग आके एक को बोलने का जैया स पर उसको माट ढाना जाता है खावोश अब तक कोई अरेस्ट नहीं होता है क्यों अरेस्ट नहीं कि आसिफ के कातिलों को अब तक ये बहुत घिनोनी हरकत हुई है मेवाट में मेरी दर्खास है रिक्वेस्ट है खटर साब से कि आप फॉरन इंक्वाइरी करिए और जो भी दरिंदे आसिफ के कतल में शामिल है उनको जल्द से जल्द अरेस्ट करकर कानूनी सजा दिलाईए और दुआ करता हूँ अल्ला आसिफ मरून की मक्फिरत फरमाये और उसके घर वालों को सबर दे हम उनके साथ खड़े हैं मगर जब तक हमारे देश में एक सक्त कानून नहीं बनेगा तब तक इसी तरह की घटनाएं हमारे देश में रोज होगी और बेकसूर मुसलमानों को जो भी हो ना गरी उसको मारा जाएगा